नमस्कार। B.A Part II के इतिहास विषय में आपका स्वागत है। B.A Part II के इतिहास विषय में दो प्रश्न पत्र हैं। प्रथम प्रश्न पत्र मध्यकालीन भारत का इतिहास 1200 ईस्वी से लेकर 1761 ईस्वी तक, और दूसरा प्रश्न पत्र है भारत के सांस्कृतिक इतिहास के मुख्य धाराएँ। प्रथम प्रश्न पत्र के अंतर्गत प्रथम चैप्टर का हम अध्ययन कर चुके हैं। आज हम द्वितीय चैप्टर के रूप में लेके आए हैं भारत पर तुर्की आक्रमण एवं राजपूत प्रतिरोध। चूँकि चैप्टर बड़ा है इसलिए इसको हमने दो भागों में विभाजित कर लिया है। आज हम प्रथम भाग का अध्ययन करेंगे, जिसमें हम जानने की कोशिश करेंगे कि तुर्क कौन थे और प्रारंभिक तुर्क आक्रमणकारी भारत पर आक्रमण करने वाले कौन-कौन थे। B.A Part प्रथम में प्राचीन भारत के इतिहास के अध्ययन में हमने भारत के प्रारंभिक इतिहास से लेकर 1200 ईस्वी तक के इतिहास का अध्ययन किया है। उसी कड़ी की निरंतरता में B.A Part II में हम 1200 ईस्वी से लेकर 1761 ईस्वी तक के इतिहास का अध्ययन करेंगे। चूँकि ये काल इस प्रकार का एक काल था जिसमें विदेशी आक्रमणकारियों ने भारत पर आक्रमण किए और उन्होंने यहाँ पर एक राज्य की स्थापना भी की और एक नई संस्कृति का आगमन भारत में हुआ। इसलिए इस मध्यकालीन भारत को समझने के लिए हम प्रारंभ से ही बहुत गंभीरतापूर्वक सावधानी से हम समझने की कोशिश करेंगे। प्रथम चैप्टर से ही अगर हम इस सावधानी से समझने की कोशिश करेंगे तो आगे के लिए हमारे लिए समझ बहुत आसान हो जाएगी। तो आज हम शुरू करते हैं तुर्की आक्रमण और राजपूत प्रतिरोध। तुर्की आक्रमण को समझने से पहले हम समझ लें कि ये तुर्क कौन थे जिनके बारे में हम यहाँ चर्चा कर रहे हैं। तुर्क चीन की पश्चिम उत्तर सीमा पर रहने वाले लोग थे जिसमें अनेक जातियां थी। ये लोग लड़ाकू प्रवृत्ति के थे और अर्धसभ्य थे। अनेक इसमें जातियां थी, परंतु इनका मुख्य एक जो इनकी विशेषता थी वो समान थी, जो तुर्की भाषा थी। अर्थात तुर्क तुर्की भाषी लोग थे जो चीन के पश्चिमी उत्तरी सीमा में रहते थे। अगर हम वर्तमान समय की बात करें तो वर्तमान में तुर्की, अजरबैजान, कजाकिस्तान, उज्बेकिस्तान, तुर्की, तुर्कमेनिस्तान, उत्तरी अफगानिस्तान, पश्चिमी चीन के जो क्षेत्र हैं वही क्षेत्र हैं जहाँ पर वो तुर्क लोग रहते थे।
तुर्क जहाँ पर उनका रहवास था, वहाँ पर वो रह रहे थे। उनके जीवन में परिवर्तन की शुरुआत छह सौ इक्यावन ईस्वी पूर्व के आसपास से लेकर 750 ईस्वी के आसपास हुई। हुआ ये कि अरबों ने मोहम्मद साहब के नेतृत्व में, आप जानते हैं कि मोहम्मद साहब ने इस्लाम धर्म का की स्थापना की थी और उसके बाद उन्होंने बहुत अल्प समय में काफ़ी बड़े क्षेत्र को अपने अधिकार में ले लिया था। और मोहम्मद साहब की मृत्यु के बाद में इस्लाम में खलीफत की शुरुआत हुई। खलीफत का जो प्रधान जो होता था वो खलीफा कहलाता था। खलीफा एक प्रकार से प्रतिनिधि था मुस्लिम जगत का, जो राजनीतिक रूप से भी प्रमुख था और धार्मिक रूप से भी प्रमुख था। तो ये खलीफत, खली, खलीफा जो हुए, उसी खलीफाओं के कई सारे खलीफा हुए। उन खलीफाओं में से जो उमैया वंश था, जो जिसने छह सौ इक्यावन से लेकर 750 ईस्वी के मध्य उनकी खलीफत खलीफत थी, उस समय इन्होंने अपना साम्राज्य विस्तार पूर्व दिशा में भी करना प्रारंभ किया। जब इन्होंने पूर्व दिशा में साम्राज्य विस्तार किया, तब इनका सामना तुर्कों के साथ हुआ और उन दोनों के मध्य युद्ध हुआ। युद्ध के परिणाम स्वरूप अनेक तुर्क बंदी बना लिए गए, बंदी बनाकर उनको दास के रूप में बेच दिया गया। बहुत सारे तुर्क ऐसे थे जो आगे जाकर सैनिक बने। बहुत सारे तुर्कों ने उसी समय इस्लाम स्वीकार कर लिया। कई तुर्क ऐसे भी थे जिन्होंने इस्लाम स्वीकार नहीं किया, फिर भी वो अरबों की सैन्य सेना में शामिल हुए। और इस प्रकार यहाँ से शुरुआत हुई तुर्कों का इस्लाम के साथ सामने से। तो उमैया वंश के पतन के बाद 450 ईस्वी में उमैया वंश का पतन हो गया और उसके बाद में एक नए वंश की खलीफत शुरू हुई जिसे अब्बासी खलीफा कहते हैं। तो अब्बासियों ने एक महत्वपूर्ण काम ये किया कि उन्होंने जो मुसलमानों में अरब की प्रधानता और अन्य जो जातियों के मुसलमान थे उनको दूसरे दर्जे के मुसलमान के रूप में रखने की जो परंपरा थी, उस परंपरा को छोड़ते हुए सभी मुसलमानों में समानता का व्यवहार की शुरुआत की। और इसी का परिणाम था कि जो तुर्क लोग थे उन तुर्क लोगों को भी समय समय पर सेना में भी और प्रशासन में भी अच्छा स्थान मिलना शुरू हुआ। अब्बासियों के समय में तुर्क महल के रक्षक के रूप में रखे जाते थे और बाद में धीरे धीरे प्रशासन में भी इन्हें लिया जाने लगा। खलीफा मोतसिम, जिसका कार्यकाल 833 ईस्वी से लेकर 842 ईस्वी था, इसके समय में तुर्कों को उच्च पदों पर नियुक्त किया जाने लगा और आगे जाकर तुर्क चूँकि लड़ाकू थे, बुद्धिमान थे, इसलिए आगे जाकर उन्होंने अधिकतर सैन्य और प्रशासनिक पदों पर कब्जा कर लिया और बाद में धीरे धीरे अधिकतर तुर्कों ने इस्लाम भी स्वीकार कर लिया। दसवीं शताब्दी के पूर्वार्ध तक लगभग तुर्कों का पूरी तरह से इस्लामीकरण हो गया था। तो इस प्रकार हमने तुर्कों के बारे में जाना कि तुर्क लोग थे कौन और किस प्रकार से उन्होंने इस्लाम, उनका इस्लाम से सामना हुआ और किस किस प्रकार से उन्होंने इस्लाम धर्म स्वीकार किया और अरब के प्रशासन में और सेना में नीचे दर्जे से शुरुआत करते हुए धीरे धीरे वो ऊपर तक बढ़ते गए। तुर्कों के बारे में जानकारी प्राप्त करने के बाद हम हमारे मुख्य विषय पर आते हैं कि भारत पर तुर्क आक्रमण, भारत पर तुर्की, तुर्क आक्रमण करने वालों में जो बहुत उल्लेखनीय है, हालाँकि इससे पहले भी मोहम्मद गजनवी से पहले भी आक्रमण हुए, परंतु महमूद गजनवी को बहुत उल्लेखनीय आक्रमणकारी माना जाता है। तो अब हम महमूद गजनवी से ही यहाँ शुरुआत करते हैं। महमूद गजनवी जिसने नौ सौ अठानवे ईस्वी से लेकर एक हज़ार तीस ईस्वी तक शासन किया। इसका जन्म एक नवंबर नौ सौ इकहत्तर ईस्वी में गजनी में हुआ था और इसके पिता का नाम सुबक सुबुक्तगीन था, जो गजनी में जिसने स्वतंत्र राज्य की स्थापना की थी। सुबुक्तगीन खुद अलप्तगीन का गुलाम था। जैसा कि हमने पिछले स्लाइड में चर्चा की है कि बहुत सारे जो तुर्कों को गुलाम बना लिया गया था, इसी प्रकार अलप्तगीन खुद भी गुलाम था और उसने अपना एक गुलाम था, उसका नाम सुबुक्तगीन था। चूँकि सुबुक्तगीन होशियार था, बुद्धिमान था, इसलिए सुबुक्तगीन की, के साथ अलप्तगीन ने अपनी बेटी का रिश्ता भी किया और इस प्रकार से अलप्तगीन का दामाद बन गया सुबुक्तगीन। तो अलप्तगीन उन प्रारंभिक तुर्क शासकों में से था जिन्होंने अब्बासी खलीफत के पतन के काल के समय स्वतंत्र राज्य की स्थापना की थी। जैसा कि हमने पिछले स्लाइड में देखा कि उमैया के बाद में अब्बासी खलीफत शुरू हुई और अब्बासियों के समय में धीरे धीरे जो अरब साम्राज्य था वो साम्राज्य धीरे धीरे कमज़ोर होने लगा और उनके कमज़ोर होने के कारण बहुत सारे स्वतंत्र राज्यों की स्थापना हुई और इन्हीं स्वतंत्र राज्यों में से एक राज्य अलप्तगीन का था। इसने गजनी में एक स्वतंत्र राजवंश की स्थापना की थी और इसी अलप अलप्तगीन का जो उत्तराधिकारी बना था सुबुक्तगीन। तो अलप्तगीन की मृत्यु के बाद सुबक सुबक्तगीन गजनी के सिंहासन पर बैठा नौ सौ सतहत्तर ईस्वी में। तो सुबक्तगीन ने काफ़ी समय तक शासन किया और शासन करने के बाद जब उसकी मृत्यु हुई नौ सौ सत्तानवे ईस्वी में, तब उसने अपना उत्तराधिकारी अपने छोटे बेटे इस्माइल को बनाया। परंतु महमूद गजनवी जो इसका बड़ा बेटा था, उसने इस व्यवस्था को स्वीकार नहीं किया और इस्माइल के साथ उसका गृह युद्ध हुआ और इस गृह युद्ध में उसने इस्माइल को पराजित करके उन्नीस सौ अठानवे ईस्वी में गजनी की गद्दी पर अधिकार कर लिया। तो देखिए, यहाँ पर भारत के ऊपर अगर तुर्क आक्रमण की बात करें तो सुबक्तगीन के समय में भी भारत के जो पंजाब के आसपास का क्षेत्र था वहाँ पर आक्रमण हुआ था, परंतु वो आक्रमण कोई स्थायी व्यवस्था स्थापित करने में सफल नहीं हो पाए थे। तो नौ सौ अठानवे ईस्वी में गद्दी पर बैठने के बाद में जब वे गद्दी पर बैठा था तो उस समय जो गजनी राज्य था उसके नीचे अफगानिस्तान और खुरासान के प्रदेश सम्मिलित थे। गजनी के बारे में अगर हम जानना की जानना चाहें तो गजनी आज के दिन अफगानिस्तान का एक प्रांत है और अफगानिस्तान के दक्षिणी पूर्वी हिस्से में स्थित है। तो गजनी मुख्य रूप से अफगानिस्तान के अंदर अंतर्गत स्थित है। सुल्तान बनने के बाद बगदाद के खलीफा अल कादिर बिल्लाह ने महमूद गजनवी को मान्यता प्रदान करते हुए उसे यमीन उद्दौला और यमीन उल मिल्ला की उपाधि प्रदान की थी। यहाँ पर ये बहुत महत्वपूर्ण हो जाता है ये जानना कि जब महमूद गजनवी शासक बना तो उसके बाद उसे कुछ उपाधियां उसने प्रदान की। किसने? खलीफा ने। क्योंकि खलीफा को मुस्लिम जगत का सर्वोच्च राजनीतिक नेता और सर्वोच्च धार्मिक नेता माना जाता था और ये माना जाता था कि अगर किसी राज्य को या शासक को खलीफा के द्वारा अगर स्वीकृति प्रदान नहीं होती है तो उसको वैधानिकता प्राप्त नहीं होती थी। और इसी कारण आगे जाकर हम देखेंगे कि सल्तनत काल में जो भी शासक हुए उनका प्रयास ये रहता था कि वो कैसे न कैसे खलीफा से उसकी स्वीकृति प्राप्त कर ले। हालाँकि ये एक प्रकार का आ, आ, मुस्लिम समाज पर नैतिक नैतिक प्रभाव स्थापित करने का एक तरीका था। व्यवहार में जो शासक शक्तिशाली होते थे वो खलीफा की ज़्यादा परवाह नहीं करते थे, परंतु इस्लाम के मानने वालों को खुश रखने के लिए, प्रसन्न करने के लिए वो वो ये मानते थे कि अगर हम खलीफा की इजाज़त ले आए, उनका स्वीकृति प्राप्त कर लें तो उसके राज्य को मुसलमान आसानी से स्वीकार कर लेंगे। चूँकि उसे यमीन यमीन उद्दौला और यमीन उल्लाह की उपाधि प्राप्त हुई थी खलीफा के द्वारा, इसलिए उसका जो शासन वंश है यमनी शासन वंश के नाम से जाना गया। तो इस प्रकार हमने यहाँ थोड़ी सी जानकारी प्राप्त करने की कोशिश की है महमूद गजनवी के बारे में। पीछे की स्लाइड में हमने देखा है कि किस प्रकार महमूद गजनवी ने अपने छोटे भाई इस्माइल को गृह युद्ध में पराजित करके गजनी की गद्दी प्राप्त की और उसके बाद उसने सुल्तान, अपने आप को सुल्तान घोषित किया। सुल्तान बनने के बाद में बगदाद के खलीफा अल कादिर बिल्ला ने उसे मान्यता भी प्रदान की और यमीन उद्दौला और यमीन उल मिल्ला की उपाधि प्रदान की थी। यमीन उद्दौला का मतलब साम्राज्य का दाहिना हाथ होता है और यमीन उल मिल्ला का मतलब मुसलमानों का संरक्षक होता है। महमूद गजनवी को संसार का प्रथम सुल्तान माना जाता है, अर्थात सुल्तान की उपाधि धारण करने वाला वह प्रथम व्यक्ति था। इससे पहले किसी भी व्यक्ति ने सुल्तान की उपाधि धारण नहीं की थी। सिस्तान के राजा खलफ बिन अहमद को उसने एक युद्ध में पराजित किया था और उस युद्ध में पराजित करने के बाद में उसने सुल्तान की उपाधि धारण की, परंतु खलीफा ने उसके उसको सुल्तान की उपाधि को स्वीकार नहीं किया। आ, सुल्तान की प्रथम उपाधि जो खलीफा के द्वारा स्वीकृत हुई वह सलजुक शासक तुगरिल को 1040 में महमूद के बेटे मसूद को दंडक नामक स्थान पर हराने के बाद खलीफा के द्वारा दी गई थी। तो यहाँ समझने वाली बात यह इंपॉर्टेंट है कि खलीफा ने उसे उपाधियां भी प्रदान की और उसके राज्य को भी स्वीकार कर लिया, परंतु उसने जो सुल्तान की उपाधि धारण की थी उसको उसने स्वीकार नहीं किया। और बाद में तुगरिल 1040 में वो प्रथम सुल्तान बना जिसने, जिसकी सुल्तान की उपाधि को खलीफा ने स्वीकृति प्रदान की। तो यहाँ पर ये एक दो दो प्रश्न बन जाते हैं परीक्षाओं के लिए कि संसार का प्रथम सुल्तान किसे माना जाता है और दूसरा है कि वह प्रथम सुल्तान कौन था जिसे खलीफा ने स्वीकृति प्रदान की। तो संसार का प्रथम सुल्तान महमूद गजनवी को माना जाता है और तुगरिल वह प्रथम सुल्तान था जिसकी जिसकी सल्तनत को या जिसके सुल्तान पद को खलीफा ने स्वीकृति प्रदान की थी। महमूद को जबुली का महमूद भी कहा जाता है आ, क्योंकि महमूद की जो माता थी वो जबुलिस्तान की रहने वाली थी और इस कारण उसको महमूद को जबुली का महमूद भी कहा जाता है। अब अगले जो चैप्टर में हम लेके चलेंगे महमूद गजनवी की जो भारत के ऊपर आक्रमण थे उन आक्रमणों का अध्ययन हम करेंगे। चूँकि ये चैप्टर अधिक लंबा हो जाता इसलिए हम यहीं से यहीं समाप्त करते हैं। आशा है आप इस चैप्टर में तुर्क कौन थे उसको समझ पाए होंगे और तुर्कों में किस प्रकार से तुर्कों ने गजनी में गजनी राजवंश की स्थापना की और किस प्रकार से महमूद गजनवी उसका उत्तराधिकारी बना। आशा है यह आपके लिए लाभदायी रहा होगा। धन्यवाद।